नमस्कार और स्वागत आप सभी कर आज़ पर टीवी पर और मैं हूँ आपके साथ सपना ठाकुर रुख करेंगे उत्रप्टेश की खबरों की तरह अम्बेटकर ज्यंती के अफसर पर भीम राव अम्बेटकर की शोभा यात्रा शेहर भर में धूम धाम से निकाली गए यात्रा की शुरुआत नगला मान सिंग ते शुरू हुई और फिर शेहर की विविन मार्गों पर होते वे भीम राव अम्बेटकर पार्क पर जाकर यात्रा को समाप्त किया गया इसी दोरान रागीरो द्वारा यात्रा में शामिल लोगों द्वारा बावा साहिब अम्बेटकर की श्राकी पर जोंकर पुश्प वर्ष्रा हुई वोई अम्बेटकर यात्रा में भाली जुन से अलाव मरता दिखाई दिया बादचित के दौरान यात्रा में शामिर प्रमुख समासेवी रमेश सिंग ने बताया कि बावा साथ की जहनती देश भर में बड़े धूम धाम से मनाई गई उसे क्रम में अलिगर में भवे शोभा यात्रा कायजन किया गया बावा साथ के बादचित के बादचित के दौरा है, उन्हें दलतों की पिछणों की और मून निवासियों की आवाज घानी चाहिए जो की शहर वासियों के लिए 14 अप्रेल से 20 अप्रेल तक विभिन विभिन तरीकों से जागुपता करने के लिए प्रेयुजट की जा रही है पुलिस अधिक्षक निपुड अग्रवाल ने बताया कि 14 अप्रेयल 1944 को मुंबई बंदरगाह पर गठे भीषट अगनी कांड में 66 अगनी समन कर्मियों ने अपने प्राण किया हूती दी थी उन दिवंगा अगनी शमन कर्मियों को श्रधान जली अर्पित करने के लिए प्रती वर्ष 14 अप्रेयल को अगनी शमन सेवा समीती दिवस्मन आया जाता है आगे बताते हैं उन्होंने कहा कि इस प्रकार की रैली और सेवा दिवस्मन आया जाता है और लोग अपना किस प्रकार से आग लगने के कारण अपना बचाव कर सकते हैं इसको लेकर ये कारिक रंग 14 अपरेयल से 20 अपरेयल तक चलाया जाता है 14 अपरेल 1924 को मुमई बंदरगाह में भीसन अगनिकान गटित हुआ था जिसमें 6 अगनिकान कर्मी सहीद हो गए थे उसी के बाद से उन्हें सद्धानजली अर्पित करने के लिए प्रतेग बर 14 अपरेल को अगनिकान सेवा दिवस मनाया जाता है और उसके पश्चात आम जनता में आग के प्रती जो साउधानिया बरतनी चाहिए जो खत्रे होते हैं जिनकी वज़े से आग लगती है करोनों की संपत्ती अर्वों की संपत्ती और कितनी लाइफ नश्ट होती है उनकी जान जाती उसको रोकने के लिए एक सब्ता का अगनी कामन देवस मनाया जाता है 1944 में बंबई बंतरगाह में आग लगे जिसमें शाचट फायर कर्मी शहीद हो गए थे उन्हीं को याद करने को अपलक्ष में हम लोग कत्यक पर सिसको बनाते हैं इसी के साथ साथ एक हफते का एक सेंसिटाइजेशन ड्राइब चलता है जिसमें क सारे फायर के पुलिस कर्मी जितने भी अधिकारी है यह पब्लिक को सेचिटाइज करते हैं कि इस समय जैसे की गर्मी बढ़ रही है तो कुछ-कुछ इंसिडेंट्स होते हैं जिसमें फायर हो जाती है पब्लिक ही रहती है आप किस तरीके से इस तरीके से घटनाओं से बच और उन्होंने अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठकी वह उन्होंने विपक्ष द्वारा उठाए गए प्रमुख मुद्दे आवारा पशों के विच्रण पर भी चिंता जताते हुए कहा कि जल्दी इस समस्या से शेहर वासियों को निज़ाद विलेगा इसी मौके पर जिले के इस तमर्श प्रशासनिक अधिकारी और विधायक भी मौजूद रहे जियनता पार्टी ने पूरे उत्तर प्रदेश में इसको बनाया है और सभी आज इस कारकरम में संब्लित हुए थे अजमानी बिधायक बिलाग पिरमुग जिला पंचया जड़्यक शोड़स और विवागी अधिकारी आज अमबेट कर जेती कार्फ दियम और स्स्पी नहीं थे अज हमने भूसा बेंक बनाने की बात करी है पंदरा अप्रेल से पाछ मई तक अभिहान चलाकर भूसा इखटा किया जाएगा और जहां गौसालाय बनी है उन गौसाला में आविस्त अक्साधन भूसा हरा चारा पानी का प्रबंद और चारे का प्रबंद बाकी प्रकास का यह सारा प्रिबंद किया जाएगा मैंने बिधायकों से यह अपील की मैंने कि उन्हें सही हो करके की समाज के सही हो से यह समस्या सरकार के द्वारा नहीं किया सकती अलिगर्ण में कोरोना की आज शंकित तीसरी लहर को देखते हुए असपतालों में ऐक्सीजन प्लांट लगाये गए अब देखरें की तैयारी की जा रही है वहीं दूसरी लहर में मरीजों को ऑक्सीजन की किल्लत छेली पड़ी थी कोरोना के समय अस्पताल में भरती मरीजों के इतिमारदारों को अक्सीजन के लिए दर-दर की ठोकरे खाते हुए भटकना पड़ा था यगि अब कोरोना की तीसरी लहर आती है तो उस दोरान ज्वनपत में ऑक्सीजन की किल्लत न हो इसके लिए ऑक्सीजन प्लांट इस्थापित किये गए है प्लांट इस्थापित करने के लिए ज्वनपत के पांच सामुदाइक स्वास्त केंद्रों को चुनित किया गया था ज्वनपताल और चार सामुदाइक स्वास्त केंद्रों में प्लांट इस्थापित होकर शुरू हो चुके है जबकि सामुदाइक स्वास्त केंद्र खेर में खुले आसमान के निचर लगाए गए गए ऑक्सिजन प्लांट को अब धूम से बचाने और इसका रख रखाव ठीक रखने के लिए नगरपालिका खेर के चेर्मेन द्वारा ऑक्सिजन प्लांट के चारों तरफ से टेंशेड लगाने का कारिक किया जारा है यह जो टीन सेट है यह सामदा एक स्वास्त किन खेर में लगा हुआ है क्या प्लांट है यह जो कि चेर्में संजीव अग्रवाल जी के द्वारा लगा गया है और इसके रख रखाव के लिए जो बारिस में जो बीक्ता है इसको बचाव के लि योगी अदितिनाथ की सरकार बनने के बाद बाबा का बुल्डोजर अवैद कब्जा करने वालों पर ऐसा चल रहा है कि हर अवैद कब्जा धारग सोच रहा है कि अब किस की बारी है अलिगर्ण की तैसील खेर के कस्वा खेर में गुरुवार को तैसीलदा हीरा लाल सैनी और राजिस विभाकी टीम के द्वारा मौके पर बुल्डोजर लेचाकर 50 करोड की सरकारी जमीन कब्जा मुक्त कराएगे। खेर इंटर कॉलेज खेर की संस्था के लोगों द्वारा जो सरकारी जमीन पर पना कबजा कर रखा था ये सरकारी जमीन सरकारी अभी लेखों में राजर सरकार में बहुत पहले नहीं हित हो चुकी थी राजी सरकार में सरकारी भूमी नहीं थोने के बावजुद भी इस सरकारी भूमी पर खेर इंटर कॉलेज खेर ने जब रंद कब्जा किया हुआ था अब तक किसका कब्जा था जो चला रहा था जो है अब हमारे कब्जे में कितनी जमी नहीं आई लेकिन अगर वही ग्रामी गाउं के विकास तो लिकर परिशान हो तो आकर विकास कहां से उत्पन होगा गाउं में जगे जुड़ भराव की किलत से पूरा गाउं परिशानी से जूज रहा है पढ़ने वाले बच्चों से लेकर राज्चल्ट रागीर भी जुड़ भराव की समस्या से जूचते नज़रा रहे हैं ग् प्रधान इसलिए मेरी प्राधानी को छुड़वाने का प्रयास हो जा रहा है उन्हें गलियों में पानी भरा है कीच़ड से नालियां अड़ी पड़ी गिटियां वही इन्हें ज्राम कर देती हैं तो इसी पर अपनी दबंगई दिखा कर ये ग्राम प्रधान पे अपना पूशिश की जा रही है वारे के लिए रस्ता ने चक्की लगूई है गाम परेसान है मी परेसान है आगे हमारी पांचींता जमीन है पांच सार्ध वो बंजर परी है पांधवर्धास्ति फेरत खाए प्रधान दबंग है वो काम नहीं करना चाहता है यह कह दिए था कॉश और आज साधह साहब के पास भी गये हैं और एंडियो उन्होंने चेप फ़धा दिया बट आगे पानी नहीं निकलने देरह क्यों यह तो ननकी मांस सिक्पन साथ क्या पता होगा कैसे नहीं निकलने देरह प्रकता है यह क्यों परदान यहां दबंग लोगहां साइप पानी र देँ濁टाटावि पानी यहां पानी निकास है रहा साथ को थोड़ी सी आपक की यह पेसा है नहीं जो पक्ति बनवाया सकूं अभी मैंने सब्सक्राइब प्रेस कानुन विवस्ता मेहंगाई और बेरोजगारी पर बीजेपी पर जम कर निशाना साथा इस वीच अखिलेश यादम ने कहा कि सपा को जन्दा ने संघर्ष का जनादेश दिया है लोगतत्र के मूल्यों को बचाने समविधान को बचाने के लिए जो रास्ता अपनाना पड़ेगा समाजवादी लोग संघर्ष का रास्ता अपनाएंगे बाजपा मताया अर्द्वेवस्ता कब सुद्रेगी लूट कब बंध होगी ये सरकार नौजवानों के भविश्य से खिलवार कर रही है ये सरकार नौजवानों को रोजगार देने वाली नहीं है उत्रपरदेश के ये हाला हो गए है कि अब लोग नीमू चोरी करने लगे है बोल्डोजर वहां क्यों नहीं चारे जहां बलातकार हो रहे है बैंक लूटे जा रहे है मशिवपार के बीजेपी में जाने के सवाद पर अखिलेश यादव ने कहा मुझे जानकार ही नहीं है बुदरदेश किसान कॉंग्रिस के बैनर तली जनपर ज्वासी के तैसिल प्रांगर मुझानीपूर में किसानों की समस्याओं को लेकर जंगी प्रदेर्शन करते वे मुख्यमांत्री जी को ग्यापन उपजलादी कारी मुझानीपूर अंकूर श्रिवास्तव जी के द्वारा भी जा गया किसानों की समस्याओं को लेकर किसानों ने जमकर नारे बाजी करते वे जिमेदारों को खड़ी खोटी सुनाते हुए आठ दिन बाद विद्युत विभाग मुझानीपूर का खिराफ करने की बात कही जर्बजवासी ब्लॉक बंगरा के ग्राम मगरवारा के खिरक मंजुवारा के विगत तीन माह से 500 की आबादिवाला यह खिरक अंधेरे में जीवन यापन कर रहा है और साथ ही तीन किलोमीटर रोड से लगा हुआ यह गाउं जिसमें आज तक आने जाने के लिए कोई रोड नहीं बना है हमारे तीन महिने से लाइट नहीं है बच्चों को पढ़ने की समेश्या है और हम लोगों किसान आदमी को लाइट की समेश्या यह ही है वैसे ही तो हम लोगों बहुत प्रहसार है तो वहां भी रोग दिनी सुर रहे हैं यह समझ्या है यह निवर्ण कार्ट को तीन महिने होगा तीन महिने से लाइट कार्ट है लाइट आई नहीं दी बिल्कुली लाइट है दूसरी पर हमाई पर कि लाइट कर रहा है आने जाने के लिए वहां आज तक कोई रोड नहीं है वहां की पांसो की आवादी रेलवे लाइन के किनारे होकर गुजरती है हमेशा जानमाल का खत्रा बना रहता है अन्धेरा होने से कई किसानों को सर्पों विच्छूने काटा कई किसानों की मौत हो जहां एक और भारत के प्रधान मंत्री आजणी मोदी जी कह रहे हैं हमने हर गाउं में लाइट पहुंचा दिए वहीं हर गाउं को हाईवे से सड़क द्वारा जोड़ दिया गया है लेकिन आज इस गाउं की जो कहानी है वो अपनी अलग बैया कर रही है चीज भीशन गर्मी में पैटालिश से अनकालिश दिगरी पारे में लगातार तीन महीने से ल पाइदा दिखा कर उनके करोन रुपे लेकर भाग गई दर्जनों पीडित लगातार पुलिस से कारवाई की गुहार लगा रहे हैं लेकिन कारवाई नहोंने पर दर्जनों लोग एसेस्वी कारियाले पहुंचकर रिपोर्ट दर्ज कराने की मांग कर रहे थे जुन पर जह पताया कि भीडवाड़ा की एक कंपनी पुरानी तेहतीर के पास खुली है जो रियल स्टेट से कई कारोबार करती है इसमें रुपे लगाने पर दो साल बाद वही रखम दोगुना करके वापस देते हैं उन्होंने आरोप लगाया कि सभी लोग उनकी बातों में आ गए और जब किसी ने डस लाख किसी ने पाच दुन लागा दिया इसके बाद लॉक्डाउन लग गए काफी समय बीतने के फार जब सभी ने इस कंपनी कारयाले में पता किया तो कारयाले बंद था और व्यक्ति भी वहां से गायब हो गया था उन्होंने ए इसलय से लेपोर्ट डÈ तो फिर उन्होंने कुछ प्रयास नहीं किया तो हम लोगों ने सिकायत किया इसके बाद बार-बार कुस्स करने के बाद जितना कुछ आस्वासन देते रहते हैं वक्त लेकिन डूबल कंपनी का पैसा रिटन करवाने की कुछ बात ही नहीं होती है केंद्र वित्य राजवंद्री पंकच चौधरी का बयान सामने आया जाकेंद्र वित्य राजवंद्री ने कहा कि कोविड ने पूरे विश्व की अर्थवियस्ता को नुकसान पहुचाया है दुनिया के साथ साथ भारत के अर्थवियस्ता भी माइनस में गई है मोदी जी के नित्रित में देश की अर्थवियस्ता तेजी से आगे बढ़ रही है आज डाक्तर भीम लाओ मेटकरी का जनम दिवस के उसर पर दोबार की इंता पार्टी की पूरे इस सब्ता सब्रस्ता जिवस के रूप मना रही है उसकाय करिब के दर्थ मेरा आना हुआ और साथी साथ तदान मंत्री मोधी जी जिस प्रकार से पूरे समाज में समस्ता का भाव परिदा करने का काम कर रही है उसी प्रकार से देश में सभी जीलों को बराबर हिस्तेदारी मिले ऐसे अकांची जीले का भी निरक्षण करने के लिए मुझे पार्टी द्वारा यहां पर सर्कार की तो दोरा पेजा गया है उसके तरत में चंदोली में वीपूर विकास हो कि चंदोली एक आकांची जीला है इस राव जीला है कि आर्था सोसाइटी वालों ने बिल्डर गौदम थापर के खिलाफ प्रदर्शन क्या सोसाइटी वालों ने बताया कि बिल्डर ने फ्लैट खरीते समय जो फैसिलिटी देने की बात कई थी वो फैसिलिटी नहीं दी गई है और साथ ही साथ जो फैसिलिटी दी गई है वो अभी तक बालों को पीने के लिए पानी की विवस्ता बाहर से करने पड़ती है तो उससे लोगों की तवियत भी खराम हुजाती है पूरी बिल्टिंग में सीलन की सिती बहुत जादा खराब है एक बार भेंकर तरीके से आग लग चुकी है इस बिल्टिंग में उसके इलावा सीलन ने पूरी बिल्टिंग को हर फ्लैट को डैमिज किया हुआ है बैचों के लिए प्ले एरिया है नहीं है पर बिल्डर कहता है मैंने कमिटेटी नहीं किया था जूट बोलता है सारी चीज़े स्विमिंग पूल है वह अभी भी खराब पड़ा हुआ है छट पर उपर किलब हाउस बनाया था टेरिस गाटन बनाया था वह कुछ भी नहीं है हम बार-बार काम करने के लिए बूल रहा है वो भी नहीं कर रहा है हम उसको है उपरास्ट्रपती बहं करने के निजी ट्रेन से बनारस स्टेशन पहुचेंगे वही रुपराश्टुपती के साथ यूपी के राजविपाल आनंदी बेन पटेल और डिप्टिसी अंप्रिजवेस्ट पाथक भी होंगे बनारस स्टेशन पर उपराश्टुपती वेंकेन आईटू की अगवानी करनी की गंगा आर्थी में भाग लेंगे उसके बाद उपराश्टुपती के आने से पहले गंगा घाटों को फूल माला उसे सजाए गया है सुरक्षा के भी पुखता इंतिजाम किये गये है यहां तक की परिंदा भी एक पर नहीं मार सकता गंगा आर्थी देखने के बाद उफिर से बरेका अगेस्ट हाउस लोट जाएंगे वही राजिपाल और डिफ्की सियां सर्किट हाउस में रात में प्रवेश करेंगे वारानसी के राजवा तालाव के कचनार, रानी बाजार और परसुपुर में विगत दो साल से पानी की आपूर्थी बंद है विखारी पुर में संच्वारे जल निगम के ओवर हेट से दूसरी क्यूवर को मूटर विगत दो साल पहले जलने से यहां पेजवार की रफ्तार धीमी रहने के कारण हर दिन लोगों को पीने की पानी की समस्याओं से जूजना पड़ रहा है वीशन गर्मी में भूगार जल इस तर काफी नीजे चले ज़ाने से पानी के बिना जल जीवन अस्त व्यस्त होकर रह गया है गाउं के लबबग समी सरकारी हैंडबंग सुख जाने के कारण यहां दिक्कते पैदा हो गई है फर्याद के बाद भी जल निगम समस्या के प्रती सक्रिय नहीं है जो से समाधान नहीं हो रहा है हाना कि शेत्र के निजे समर्सेवल से पाने देकर नागरिकों को रहत पहुचाने का कारे किया जा रहा है और दूसरे के समर्सेवल के भरोसे किसी तरह पानी का जुगाण कर यहां के ग्रामीर अपनी जिन्दगी जीने को विवस है आए देन ट्यूवल में तकनीकी दिक्कतों के चलते शेत्र में पानी की किलत पैदा हो जाती है प्यास बुझाने के लिए लोगों को घंटों तक इंतिजार करना पड़ता है और पानी के लिए लड़ता पड़ता है पानी की समस्या बहुत जाबे है आए गरीब डिए दो साल से नहीं आ रही है तो ही मोखले के लोग है उने का सिस्वा सब लोग भरते हैं समर्ज से बूल कि हाँ उन कि आसे अम लोग फार ने कराते हैं जल लगने के बाज भी ऱतर जो गया होगा नहीं पाल्ड है मोटर जल गया है पहले पाने याता था इसी तएके कितब आम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे ये राजबर टीवी सबसे पहले भारत अब आप अपनी पसिंदिदा चैनल राजबर टीवी को देख सकते हैं पसिंदिदा OTT प्लेटफॉर्म पर Daily Hunt, Rock TV, MX Player, i2i, Ibaba, Vodafone TV, Geo TV, Geo Fiverbox, PTM TV, IP TV Galaxy, Fast Away, IP TV, or Rock Q TV per.